हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Rita's Tadka चैनल में। और आज हम बनाएंगे कच्चे aam ki launji। इसे aam ki chutney भी बोलते हैं और इसे ज़्यादातर गर्मियों में ही बनाया जाता है क्योंकि गर्मियों में कच्चा आम बहुत ही आसानी से मिल जाता है और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और इसका जो टेस्ट है ना वो खट्टा मीठा होता है, इसलिए इसका टेस्ट बिल्कुल आपको अलग लगेगा। और इसे बनाना बहुत ही आसान है, आप इसे स्टोर भी करके रख सकते हैं, वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पे हमें चाहिए कच्चे आम। तो ये मैंने दो कच्चे आम लिए हैं, इनको अच्छे से धो लिया है। अब हम इसका जो ये छिलका है वो निकाल देंगे। तो इस तरीके से हम इसका सारा छिलका निकाल लेंगे। ये देखिए दोनों अमियों का छिलका निकाल लिया है। तो मैं थोड़ी सी यहाँ पे कम क्वांटिटी में बना रही हूँ, इसलिए दो ही अमियाँ ली हैं। आप चाहें तो इसकी क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा भी सकते हैं। अब ये जो अंदर की इसकी गुठली है इसको हम निकाल देंगे, इसकी हमें ज़रूरत नहीं है। और अब हम इसे काटेंगे। आप किसी भी शेप में काट सकते हैं। मैं इस तरीके से पतला पतला थोड़ा सा लंबा लंबा काट रही हूँ। तो इस तरीके से दोनों अमिया को हम काट के रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाली अमिया थोड़ी सी कच्ची है और जो मेरे पास दूसरी अमिया है वो हल्की सी पकी हुई है। तो बहुत ज़्यादा पकी हुई ना लें, थोड़ी सी अगर पकी है तो वो चल जाएगी। तो इस तरीके से दोनों अमिया को हम काट लेते हैं। ये देखिए ये हल्की सी पकी हुई है, लेकिन इससे इसका टेस्ट और अच्छा आएगा क्योंकि वैसे भी ये खट्टी मीठी बनती है। तो बहुत ज़्यादा पकी हुई अमिया ना लें, कच्ची ही लें। तो इस तरीके से दोनों अमिया काट के हमने रेडी कर ली है। और अब चलते हैं गैस की साइड। तो गैस में यहाँ पे कढ़ाई में हम डालेंगे ऑयल। तो मैं यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर रही हूँ, आप इसकी जगह पे कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। तो दो से तीन बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल डालेंगे और इस ऑयल को पहले अच्छे से गर्म कर लेंगे। और जैसे ये ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच जीरा और एक बड़ा चम्मच हम इसमें डालेंगे सौंफ। साथ ही में डाल देंगे आधा चम्मच कलौंजी और एक चौथाई चम्मच हम इसमें डाल देंगे हींग। तो सारी चीज़ों को हम ऑयल में पहले अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पे गैस की फ्लेम को आपको लो टू मीडियम रखना है। तो ध्यान रखें इसमें आपको सौंफ ज़रूर ऐड करनी है क्योंकि बिना सौंफ के ये लौंजी बिल्कुल भी टेस्टी नहीं बनेगी। तो बस अमिया डालने के बाद इसे इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे अभी गैस की फ्लेम को आपको लो टू मीडियम ही रखना है। बस ध्यान रखें हमने जो इसमें सौंफ, जीरा और कलौंजी डालनी है ये बहुत ज़्यादा आपको जलानी नहीं है, बस हल्का सा ऑयल में इन सबको भूनना है। तो ये देखिए अमिया इसमें अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसमें हम मसाले डालेंगे। तो आधा चम्मच हम इसमें डाल देंगे धनिया पाउडर, आधा चम्मच डाल देंगे हल्दी पाउडर, साथ ही में डाल देंगे आधा चम्मच देगी लाल मिर्च और आधा चम्मच लाल मिर्च डाल देंगे। देगी लाल मिर्च से क्या है इसका जो कलर है वो अच्छा आएगा। और साथ ही में बहुत ही थोड़ा सा हम इसमें नमक डाल देंगे, आधा चम्मच से भी कम। तो ध्यान रखें नमक शुरू में इसमें ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि बाद में हमें इसमें काला नमक और भी चीज़ें ऐड करनी है जिसकी वजह से इसमें नमक थोड़ा सा ज़्यादा हो सकता है, इसलिए नमक बहुत ही थोड़ा सा डालना है।
बस मसालों को इसमें कुछ सेकंड के लिए हम भूनेंगे अमिया के साथ और अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक बड़ा कप इसमें पानी। अगर आपको थोड़ी सी पतली launji चाहिए तो आप इसमें पानी थोड़ा सा और ज़्यादा डाल सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। तो एक बड़ा कप इसमें पानी डाल दिया है। अब यहाँ पे गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम ही रहने देंगे और इसे ढक के पकाएंगे हम तीन से चार मिनट तक, जिससे कि ये अमिया जो है हल्की सी सॉफ्ट हो जाएँ। और तीन से चार मिनट के बाद ही आप देखेंगे यहाँ पे ये जो अमिया है हल्की सी सॉफ्ट हो गई हैं, लेकिन अभी हमें इसे और पकाना है। इस तरीके से चेक कर लेंगे, हल्की सी सॉफ्ट हो गई है। तो अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा ये है काली मिर्च पाउडर एक चौथाई चम्मच के करीब। साथ ही में डाल देंगे आधा छोटा चम्मच काला नमक और आधा छोटा चम्मच ही हम इसमें चाट मसाला डालेंगे। इसलिए मैंने आपको पहले बोला था कि नमक आप इसमें थोड़ा सा कम ही डालें, क्योंकि काला नमक और चाट मसाला डाला है, इससे भी इसमें नमक बढ़ सकता है। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा गुड़, तो अभी मैंने थोड़ा सा ही डाला है और इसको हम थोड़ा सा पका लेंगे। तो मीठा आप यहाँ पे अपने हिसाब से डालें, जैसा भी आपको मीठा पसंद है। मुझे इसमें थोड़ा सा मीठा ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैं गुड़ थोड़ा सा इसमें ज़्यादा डालूंगी, लेकिन अभी थोड़ा सा गुड़ डाल के इसको ढक के थोड़ी देर तक पका लेंगे। और ये देखिए थोड़ी देर के बाद आप देखेंगे ये जो गुड़ है इसमें अच्छे से मेल्ट हो गया है। आप चाहें तो गुड़ को बिल्कुल तोड़ के भी डाल सकते हैं, लेकिन गुड़ को मेल्ट होने में ज़्यादा देर नहीं लगती है। तो एक बार चेक कर लेंगे इसमें मीठा कैसा है। अगर आपको ठीक लगता है तो आप इसमें और गुड़ ना डालें, लेकिन मैं थोड़ा सा इसमें चेक कर लेती हूँ। तो मुझे इसमें मीठा थोड़ा सा कम लगा, इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा गुड़ और ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो गुड़ की जगह पे इसमें चीनी भी डाल सकते हैं। तो बस इसे भी इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे और थोड़ी देर तक हम इसे और पकाएंगे, मतलब इसको थोड़ा सा और गाढ़ा कर लेंगे। तो तीन से चार मिनट इसको और पकाने के बाद ये देखिए यहाँ पे ये आपको कुछ launji इस तरीके की दिखेगी। गुड़ अच्छे से इसमें मेल्ट हो गया है और पहले से काफ़ी गाढ़ी हो गई है ये। अभी आपको भले ही थोड़ी सी ये पतली लग रही है, लेकिन ठंडी होने के बाद ये और गाढ़ी हो जाएगी। तो आप एक बार लास्ट में इसमें चेक कर लें नमक, चाट मसाला, या अगर आपको मिर्च थोड़ी सी कम लगती है तो आप इसमें और ऐड कर सकते हैं। और ये देखिए अमिया बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गई है और यहाँ पे ये बहुत ही टेस्टी खट्टी मीठी हमारी aam ki launji बन के रेडी है। बहुत ही सिंपल है इसे बनाना, ये देखिए। तो बस अब गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं, उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। और इसे अच्छे से ठंडा करने के बाद आप इसे फ्रिज में एक हफ्ते तक स्टोर करके रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। जब भी आपका मन करे फ्रिज में से निकालें और इसे खाएं। आप इसे पराठे के साथ, रोटी के साथ या चावल के साथ भी आप इसे खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आज की मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही में वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो हम जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।